दोस्तों देखिए मैंने करें खुश्बू को वेर किया था और एक छोटा से इंसिडेंट हुआ मेरे साथ अब इस किलिप को देखिए उसके बाद में बात करती है देखो दोस्तों आज एक मजे की बात बताने वाला हूँ मैं आया था यहां चाय सुट्टा बाहर पर तो यहा मेरे साथ में अब आगया का इंसिडेंस यही बताएंगे कि हुआ क्या देखो यार हुआ यह कि मैं सीसबी आया हुआ था और भाई मिले मुझे और मैं बस एंट्री ले रहा था और यह एक्जिट हो रहे थे और मुझे इनकी पर्फ्यूम की स्मेल बहुत जादा बहुत सही तो मैंने रोब के इंसे पूछा कि exactly कौन सा पर्फ्यूम आपने यूस किया है और मुझे बताऊ उसके बारे मैं तो इन्होंने बताया और तो बी वेरी हॉनिस्ट मैं अभी उस चीज़ को और करने माला हूँ ने और मेरे चैनल सब्सक्राइब होगी मैं तुरंत कर रहा हू इंस्पाइड वर्जन के तो कि अल्टरा मेल का है इसको पताऊंगा क्या कुछ हुआ कैसा मेरा एक्स्परियेंस रहा इनके साथ में और बात करेंगे व्यूडियो के अंदर तो बिना देरी के फटाफट शुरू करते हैं सो हलो मेरे पैरे दोस्तों कैसे हैं आप सब आशा करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे मेरा नाम है महुम्मद अंजर आप सबी को सलाम नमस्तियाद आप सौगत है आप सबीगा हम सब के यूट्यूब चैनल अन्बॉक्स हकिकत पर देखिए दोस्तों आज मैं आपको बतान मैं वाला हूँ जीन पॉल्म गॉल्टियर के अड्रमेल के एक बहतरीन क्रोन के बारे में और एक और ऐसा पर्फ्यूम्स किंदरा को बताऊंगा जो कि बहुत ही ज्यादा घजब का है आपको मज़ा आ जागा देखिए फरवर सब को बता दूँ कि ये एक नया फ्रेक्रेंस हाउस है जो कि आता है फॉलो मी पर्फ्यूम्स के नाम से इनका ये पर्फुमरी हाउस है और मेरे पास देखिए इनके काई सारे पर्फ्यूम्स है फिलार मैं दो को टेस्ट किया हूँ और उससे रहा नहीं गया मुझे देखा कि इसके बारे में आपको बताना बहुत ही मेल, यहां आ जाता है और दे पार्फरूम 50 ml वगएरा, इस तरीके से इस वाली साइट से देखेंगे तो plane है, पीछे देखेंगे तो काफी लबी चोड़ी information दी गई है, made in India वगएरा लिखा है, इस वाली साइट से देखेंगे plane है, उपर से देखेंगे वहाँ से भी प्लेन है देखेंगे फ्रवर से आपका बॉर्टल दिखाता हूँ बॉर्टल है इसकी बहुत ही ज्यादा प्यारी मुझे बहुत ही ज्यादा पसंदा इस तरीक से अपने को मिल जाता है नीचे से दिखाऊं को नीचे एक चिट लगी है छोटी सी जिस पर लिखा है इसका कॉंसेंट्रेशन जो की और दे पार्फॉम आता है और 50 ml इसकी क्वेंटिटी देखिए और इसका टो कैब देखाऊं तो कैब अच्छे से टाइट है कही नहीं जाने वाला है पकड़ा ये बात करते हैं किसे इस स्मूथ है वाउ देखिए वाउ आसम हैं दोस्तों मज़ा आ जाएगा एक टैलिंविए इस से प्यारा अल्ट्रा मेल मैंने यह तो ओरीजिनल इस्मैल किया है या फिर यह फॉलो मी का inspired अल्ट्रा मेल मैंने smell किया thumbs up दोस्तों वाउ है मज़िदार चीज़ है लेकि बात करें सबसे पहले इसके notes के बारे में तो मैं आपको बता दूँ इसके अंदर से वो pierce का note, वो बर्गोमा की खटास, वो vanilla की sweetness, वो warmness, वो woody touch awesome है दोस्तों, मज़ेदार है बहुती ज्यादा घजब का है I'm telling you this, देखि मैं आपको अगर इसको compare करूँ rum silver वाई आफ 99 PM से, तो बहुत अनों इसके आसपास भी नहीं बटकते and this is my guarantee to you दोस्तों, बहुती घजब का बनाया गया है, मैं तो fan हो गया following के इस inspired version से मुझे बहुती ज्यादा मज़ा आया इसके inspired version से देखि बात करें इसकी performance की, मुझे क्या कुछ इससे मिला, देखि मैंने इसके spray किये ते लगबग art as usual, जैसे मैं करता हूँ 4 skin के उपर, 4 अपने कपड़ों के उपर इससे मुझे मान के चलिए साड़ी तीन से चार फीट का projection मिला, लगबग तीन घंटे के लिए, awesome है दोस्तों, और लगबग मान के चलिए तीन साड़ी तीन घंटे के बाद में जब हम चलते हैं, जब हम move करते हैं हवा में लिंगर होता है, घुलता है अपने खुझबू को दूर तक फैकता है, लोगों को पता लगता है कि यहाँ आपने एक बहुत ही घजब के परफ्यूम को वेर कर रखा है बात करें, इसकी लॉंजी विडिए की तो मान के चलिए, स्किन के ऊपर से इसकी खुझबू मेरे को मिली सास से आठ घंटे के आस पास और कपड़ों में से अगले दिन तक खुझबू आ रही थी, I'm telling you this मुझे बहुत ही ज्यादा मज़ा है और देखिए, मेरे पास इनका 10 ML का भी वर्जन है, वो भी दिखा देता हूँ देखिए, इसका भी box as it is same आता है, वही सारी चीज उसी तरीके से लिखी रहती है, और देखिए, बॉटल भी दिखाऊं, तो इसकी बॉटल ने मेरे दिल जीत वे ही बहुत ही जादा cute बॉटल है, जितनी बड़ी बॉटल है, उतना ही बड़ा इसका कैप है, आगे यहाँ follow me वगरा इनके perfumery का नाम लिखा रहता है पीछे आ जाता है inspired by जिससे भी यह inspired जैसे ultra mills है, तो यह ultra mills लिखा है अब देखिए, यहाँ एक चीज पर गॉर कीजिए का यहाँ इनोंने इसका oil concentration लिखा है, जो कि 42-45% है thumbs up और exactly है दोस्तों देखिए, कैप से पकड़के हिलाईए, डोलाईए कुछ भी करिए, कहीं नहीं जाने वाली है बोटल, बोटल लगी है बहुत ही ज्यादा प्यारी कैप खोलते ही ऐसा लगता है कि जैसे अपने हाथ में है hand grenade bomb, और bomb cheese ही है मुझे बहुत मज़ा आया देखिए, इसको भी देखिए रहा वाओ, देख रहे न आप, छोटा packet बड़ा धमाका मज़ेदार है दोस्तों देखिए, ये थी सारी बात इसके notes के बारे में, इसकी khushbrew के बारे में क्या कुछ मुझे मिला उसके बारे में बात करें, ओरिजिनल से कितना मिलता जुलता है, तो guaranteed मान के चलिए, 90% तक मिलता जुलता है, ये दोस्तों मज़ा आ गया, awesome चीज़े आँख बंद करके मंगा लीजिए और comment में बताईएगा जबूर की आपको कैसा लगाईए, अगला एक और आपको दिखाता हूँ, देखिए, उसका box भी सेम रहता है, ये इनकी अपनी self creation है, bottle वही, मेरे पास ये 10 ml का decant है इसका, bottle वही exactly सेम आती है, कहीं कुछ बदलाव नहीं है bottle के अंदर, और presentation मुझे बहुत ही प्यारी लगती है इसका ये देख लिए, इनका ये self creation है, इसका नाम है, beat the heat अब ये क्या कुछ कैसी खुश्बू देता है, क्या कुछ मुझे इससे performance मिली, क्या ये किसी का kilo ने, इसके बारे में भी आपको बता हूँ, अफ़ड़ा पर से spray करते हैं, और बताता हूँ इसकी हकीकत, ये देखिए, बॉटल बहुत ही पहली है, देखिए रख कितनी cute सी है, ये देखिए, वाँ, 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 गजब, गजब है ये भी दोस्तों, I am telling you this, देखिए, बात करूँ, इसके notes के बारे में, तो मान के चलिए, opening में, मुझे इसमें से बर्गमो की खुश्बू आती है, बर्गमो के साथ-साथ मुझे इसमें से aquatic notes मिलते हैं, marine notes मिलते हैं, वो sea notes मिलते हैं, I am telling you this, उसके साथ-साथ मुझे ऐसा लगता है कि इसमें melon को, melon के साथ-साथ हलका से के water melon का भी touch दिया गया है, और देखिए, जब यह जाता है अपने second note की तरफ, तो second note में मुझे इसके अंदर से बहुती बहतरीन तरीके से गुलाब की खुशबू आती है, गुलाब के साथ-साथ मुझे lavender का एक हिंट मिलता है, और उसके साथ-साथ, देखिए, इसमें jasmine का भी इस्तिमाल किया गया है, बट बहुत ज्यादा loud नहीं है, एक हलका सा हिंट डाना गया है, जो की मज़ा बांदेता है दोस्तों, और देखिए, जब जाता है अपने dry down की तरफ, तो इसके अंदर से बहुती बहतरीन तरीके से मुझे cedarwood की खुशबू आती है, मुझे इसमें मुझे क्या कुछ performance मिली और क्या ये किसी का किलोन है, या वाक के ये इनकी अपनी self creation है, देखिए मैंने इसके भी spray किये थे, आठ, आठ spray से मुझे मिला क्या, यानि मैंने चार body पर, चार कपड़ों पर किये, इसने मुझे लग बग दो से धाई feet का projection दिया तर लग बग दो घंटे के लिए exact बात करूंगा, जिससे जो मिला वही बताऊंगा, अल्टरा मेल से जो मिला था वह बताया, बट इनका जो ये beat the heat है, इससे मुझे दो से धाई feet का projection मिला था, और लग बग दो घंटे के लिए मिला था, बात करूं लॉंजिविडी की तो देखिए इससे मु मुझे ऐसा लगा नहीं कि exactly किसी का किलोन है, but yes, मान के चलिए जितनी भी designer luxurious और niche blue fragrances आती है, ये उस category में आता है, अगर मियों के लिए बहुत ही शांदार एक masterpiece बन सकता है, देखिए आपको बता दूँ कि ये जो 50 ml वाली bottle आती है, ये मिल जाती है लग बग साड़े 500 ये अपना को 199 का मिल जाता है दोस्तों, देखिए डिस्क्रिप्शिन में नंबर वगरा दे दूँगा, आप order करना चाहें तो वर्सेप पर जाके order कर सकते हैं, और देखिए ये थी सारी बात follow me perfumes के बारे में, and I am sure आपको मेरे से पहले कहीं भी इनकी कहीं कुछ एक हकीकत नहीं मिली होगी, कहीं कोई एक review नहीं मिला होगा, और देखिए अगर आपको अच्छी लगी हो मेरी वीडियो, तो लाइक जरूर कर दीजीगा, और आपको देखिए खुश्बू कलेक करने का शौक है, perfumes lover हैं आप, fragrances से महबत करते हैं, और चाहते हैं किसी भी perfume की हकीकत क जानना, तो जुड़ जाए याग वाक्स अखीकत के साथ में, और वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत शुक्रिया, बाबाई, टेक केर